नमस्कार अंतिम बाजी में आपका स्वागत है दिली सुडियो से मैं हूमी हिरवट मेरे साथ मेरे सायोगी विरेंद्र है और अच्छी खासी गिरावट मार्केट में देखने को मिल रही है निफ्टी अभी भी 8575 के नीचे यानी 130 अंको की गिरावट है और निफ्टी ने 30 सि स्ट्राइक जिस दिन भारत ने जिसकी घोषना की थी सर्जिकल स्ट्राइक की पाकिस्तान पर उस दिन का जो लो था उसे भारत ने ब्रीच किया है और चोटे मज़ोले स्टॉक्स में भी बिक्वाली देखने को मिली है एवी वेट्स जो है वो ऑविसली सपोर्ट नहीं कर अला कि एक खबर अच्छी ये भी आई है कि सीरिया के मुद्दे पर पुतीन और उबामा के बीच फिर से बाचीट शुरू हो सकती है एक समय ऐसा आया था जब यूएस और रशिया के बीच में इससे लेकर काफी तनाव बढ़ गया था लेकिन थोड़ा सा डी एसकिलेट हो होने के संकेत इस समय है इसके बावजूद ग्लोबल मार्केट्स और साथ-साथ इंडियन मार्केट्स इस पर अच्छी खासी पिटा ही आज है जो निफ्टी बैंक ऑल्मोस्ट इस वक्त दिन के सबसे निच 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 रोपे का अबाग कर रहा है मार्केट्स में हलक किया क्यों बैंक निफ्टी ने आज 19 दोसों को वालिट किया क्यों किटिकल एविजिस वालिट हुए चलते हैं सीधे संदीप के पास और यह वज़ा जाने की कोशिश करते हैं संदीप एग्जेक्ली बहुत सारे आइधिंक निउस फोस थे और आमिन इवेंस थे और चेन उ सुत्रों के हवाले से खवर निकल के सामने आई हैं काले धन की परताल के लिए सरकार के और से यह SIT बनाएगी थी और अब काला धन इंडियन का जो काला धन है वो पीनोट्स के जरीए इंडियन मारकेट्स में आ हैं ऐसा संदे है SIT को जिस वज़ा से ना केवल शेयर डेटेल्स भी Mississippi के और से मांगें बादै बडा निवेश दरहसल पीनोट्स के जरीए उंडियन मारकेट्स में नहीं है जो कि गुध तो पोटल इस निवेश को कॉर्पशहि दीखी साइब तो आप ये जो खबरे निकल के सामने आ रही है जाहिर सी बात है इससे एफपेस की और से थोड़ी सी जो एक घबराहट है वो तसाफ तर पर देखने को मिल दी जिसके वजह से आप देखिए बजार में अब्बे गिरावट काफी बड़ी देखने को मिल दी है ग्लोबल फैक्टर्स की जहां तक बात है अच्छी खबर जरूर आई है कि दुबारा डालोग शुरू है यूएस और रशिया के बीच में लेकिन जिसता से तनाव बड़ाता खास वर पर सीरिया को लेके अगर आप यूक्रेन की बात करें उबामा और साथी साथ पोतिन के बी में करें उनकी और से जो कमेंट्स आए हैं उससे थोड़े से जो नाव से हों कहीं ना कहीं काफी द्यादा धीले पड़े हैं इसकी वज़े से आप देखिए बादारों में प्रेशर साफ़त और पर देखने को मुल रहा है तो ना किवल ब्लोब डुमेस्टिक फैक्टर्स ग्लोबली जिस्ता के बियान आ रहे हैं जिस्ता से टेंशन्स एसकलेट हो रही हैं उसका इंपैक्ट आप देखिए इंडिट मार्किट में आप साफ़त और पर देखने को मुला है थोड़ी सी रिकवरी जरूर हुए है लेकिन अब भी आप देखिए गर अब गबरागत के सबसे बड़ा इंटो की पूरी जो बॉर्डर है जो की यॉरॉप पर रश्या को डिवाइड करती है वहां पर रश्या ने ने नूप्लियर केपबल मैसाइल्स तैनाद किया है और उबामा ने जो भी बैलंसिंग एक्ट किया हो लेकिन ये जो इनके सहियोगी का जो बयान है पूतीन का हला कि ये वार मॉंगरिंग है और ऐसा होना मुश्किल नहीं ना मुझी ना इंट्रेस्टिंग मैं था इसा क्या है कि वह श्रीवद की सम्हावना जो है बढ़ा देगा और ऐसा क्या नहीं है डोलर ट्रंप है में जाना चाहते हूं इंट्ट क्या रहेंगे बात क पी ना इसे डिन अनगर से सलेविग्स नहीं डिनकर के शिए कि ऊड़री के बद रहेंगे और आफ द्रीक है जींट फारें पर परीश बस बेस नहीं में बढ़ाइगा आपको आपको रगताएक हैशान है कि के येट 255 0 7 हमारा शौ्ट ट्रम बेस बन जाएगा यठा़ जिस प्रकार की टेंशन से रिया कुले कर और डाउंसाइड पॉसिवल है मार्केश में एक इंटनाशनल वाइस भी इस पर ले ले लेते हैं हमार साथ Dr. Enzio जुड़े हैं उनसे बात करते हैं Dr. Enzio, thanks for joining us and you know it's a pleasure having you on a day like this so are we at war is there going to be a third world war the statements coming from Russia almost indicate that if Mr. Trump doesn't come to power then there is a serious possibility of a world war three and then in fact the positive news that we just picked up is that the talks between US and Russia are going to restart as far as Syria is concerned but there is plenty of nervousness globally right now what's your take on the situation it's just all bluster Koutine is a chess player and a roulette player he plays more roulette than chess anyway so I really wouldn't take this seriously at all I mean it's just like Trump saying what he wants to do to Mr. Putin it's just a stupid side I think this is all bluster it won't come to a third world war because they're not going to go to a third world war because the tin pot country like Syria but I would like to ask a question from you who is your preferred presidential candidate Trump or Hillary I'm sorry excuse me Trump I'm sorry I can't understand you who is your preferred presidential candidate right now Enzio the line is very bad I'm sorry I just can't understand what you're saying he's trying to ask Enzio who is your preferred presidential candidate in US he's trying to understand whom do you prefer between Hillary and Trump well Hillary I mean she's the best of a bad lot she's dishonest we know that she's beholden to vests of interest more than Trump is but so will he but at least she understands a little bit more about how the government operates and that's important right so as far as India is concerned you know because we have our own set of problems what's your take on Indian markets right now and the valuations well I mean just generally speaking I think it's actually quite a good buy because if he just cut the interest rates he wants to create an excess supply of money your central bank governor and that then will indicate that there will be liquidity created which then has to go into asset markets such as stocks and shares besides which there's a very large market capitalization in India for asset managers to give in to so I think it's a good buy right all right so it's a good buy at these levels thanks dr. Ngo shukriya shukriya shakirya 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 shukriya shakirya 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 के लिए तो 8550 से 8560 के आसपास जहां पर निफ्टी काम कर रहा है मुझे ऐसी कोई वज़ा नहीं नजर आती जिसकी वज़े से मैं इस इनो एडवाइस को या फिर सला को नकारदू मैं अब भी वही कहूंगा के लंबी यवदी के नजरिये से निवेश लायक पहुत सरी अपॉर्चिनिटीज हैं और इस करेक्शन के साथ साथ मीर बजार में एक एकसेस जो था या फ्रौथ था या जो कमजोर हाथ थे वो अब निकल जाएंगे और फिर से मेरे ख्याल से बजार में एक कंसॉलिडेशन होगा हम उसी स्तर पर है जहां पर ऑगस्ट के महिने में कंसॉलिडेशन का एक निशला स्तर बनाया था तो मैं नहीं मानता कि ये सब पर्मानु यूद्ध और विश्व यूद्ध और हिलरी क्लेंटन और डॉलांड ट्रम्प और वगरा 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 को ले करके आपको ज्यादा चिंता करने की जुरूत है पाकि महिर एक ऐसा इवन्ट आता है ना जो वाकि जितनी अन्वांटिट फोर्स होती है और इलिमेंट्स होते हैं बजार क्या उसको सब बाहर कर देता है मैं देखिए दर प्रीजिए निफ्टी का लो था 6825 दर आपने 75 को रिगें किया उसके बाद आप फिर आए नीचे आपने आठ हजार को चुआ फिर आपने आल्मोस्ट ब्रेक्जिट के दिन 7990 को लो लगाया और आप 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 आल्मोस्ट 9000 चुक्या गए तो माइड पिशायद यह एक टामली कैसा इवंट आप जो की डिफरेंट अनवंटट को बादा से बहार निकाल जिसे कहते हैं डिए थप्र मार के बाहर निकालता है सफाई का प्रोसेस लेकिन मैं सोच रहा था कि देखिए इस तरह के मार्केट में होता क्या है कि अवरिबडी स्टार्स बिलिविंग जो भी वो सुनते हैं अब जैसे अभी संदीब जो बता रहे थे कि नुक्लियर वार या फिर थर्ड वल्ल वार मतलब इस नॉट इस नॉट तोरह मार्केट में इस तरह की थी कि रशिया ने कोई नुक्लियर के विल मिसाइल टेस्ट फायर किया है और उस वज़े से तनाव अचानक से ग्लोबल मार्केट में बढ़ा है यारोक में बढ़ा है बात में बता चला कि इसा कुछ हुआ है उल्टा सीरिया के मुद्ध पर दोनों देशों की भी बाचित शुरू होने वाले सो इसमें बैलेंस अप्रोच रखना काफी जरूरी होता है लेकिन हां यह है कि एक जो कॉस ऑफ कंसर्न है कि 50 डे मुविंग अवरेज की नीचे आज इतने बड़े-बड़े स्टॉक फिसले हैं राजेश आप इस पर कुछ चैट करना चाहेंगे कि यह जो नुकसान है यह थोड़ा चिंता का विशे इस तरीके से बन सकता है कि आज जो चीज आपको मिली हो सकता है कल इससे और सस्ती भी मिल जाए डिफिनेटली इन फैक मैं यही आड़ करना चाहूंगा कि यहां पे अगर आप निफ्टी की बात करें तो आट हजार पास्टो और आट हजार आट हजार आट सो का एक मीडियम टर्म दायरा दिखता है और 8550 इस शौट तम सपोर्ट मुझे पर्टिकुलिल लगता है कि यहा पर आट परफार्मस देखें वहीं पर है यहां पर लॉंग लिक्विडेशन प्रेशर जादा है अगर आप देखिए शुरू पे मुझे ऐसा लग रहा था आज कि में भी आज टीसेस का रिजल्ट है इन्फोसिस का रिजल्ट है में भी दाट इस वन अफ दरीजन लेकिन आ यह जो टागेट रहेगा वो रफ़ली 300 पॉइंट डाउंसाइड होगा और इन डाट केस आपको जो स्टॉप लॉस मेंटेंट करना पड़ेगा वह 8600 का तो यह पकट के जलिए कि दिस इस रुनिंग करेक्शन की जहां पर प्रेशर आएगा लेकिन एक बात हमें यह भी पक बहुत हाए बहुत महेंगे हो चुके स्टॉक अगर आप बॉटम बॉटम से पकड़ो तो तो अगर यह करेक्शन मिलता है दन डाट बी हेल्डी करेक्शन एक टेकनिकल पॉइंट पॉइंट करेक्शन मिलेगा तभी जाके हम लोग भी नए कॉल जनरीट कर पाएंगे इस ब अठारा आट सो अठार के सथर पर रीविजिट करता हूँ पूल बैक आया था लेकिन फिर अगर आपके रीविजिट करता हूँ नताशा आपकी रहे क्या है मिन आपने गौरां को शोना अभी पूछ देर पहले अभी आपने राजेश को सुना एक टेकनिकल सेंस उन्हों भ को फोर फ्रॉंट में आगे है क्योंकि अभी डॉमेस्टिक मार्केश जो है उनका कोई उनमें कोई मेजर ट्रिगर नहीं है अधर देन दर ओनेंग्स इसकी वज़से जो मुवमेंट आएगा काफी हद तक स्टॉक स्पेसिफिक मुवमेंट रहना चाहिए बट हाविग सब यह जो करेक्शन हैं जो कि ग्लोबल मैक्रो इवेंस के से ड्रिवन हैं यह एक लुप आप यह डोंट डिली कमेंट वेजर रूमर्स और नाट बट देर अच्छली गिविग अवरी गूट अपर्चुनिटी फोर लॉंग टर्म इंवेस्टर्स तो बाय इंटो दे मार्केश अगर आप नियर टर्म के साब से देखिये तो थोड़े से एक्सपेंसिब लगते हैं लेकिन अगर आप लॉंग टर्म के परस्पेक्टिब से देखिये तो अगर आप 15-16 परसंट ग्रोथ पी एस्टिमेट करिये एफ़ एफ़ एटीन के लिए तो यह वालुएशन उतने ज इस बीच अब तरह साथ देखिये जिस चीज़ को लेकर हम बीथे तीन महीने से सबसे ज़्यादा परेशान थे यार इंफोसिस क्यों गिर रहा है अगर आप देखिये अपने अपने अर्निंग्स टाउंगेट किया हैं कि बाई नहीं इतना रिवन्यू नियों और पाएगा अब साथ 10% बढ़ेगा अब साथ 9% बढ़ेगा लेकिन जिस दिन बाई सबस्यादा कमजोर है यही स्टॉक से स्टेंग्स दिखा रहा है अब करी करी आप देखिये ने आपकी स्कीन पर आप देखिये इन्फोसिस हजार तिरप्तन पर टेक्निकली आप इसको क्या कहेंगा अब यह नमबर आने में 24 घंटी का वक्त है राजिश बट टेक्निकली इस प्राइस बहएवेड को आप क्या कहते हैं बॉटम अब आप यह कहना सही है कि एक हजार दस के प्राइस पर एक हजार नो के प्राइस पर इसने अपना बॉटम क्रीट कर लिया है बॉटम बना लिय है यह दिस एक्चुलिए अपर्फेक्ट कांट्रा लेवल हजार के आसपास में हजार के आसपास से एक तो फर्स्ट अफ़ल हम इसे कांट्रा बाय कहेंगे टेक्निकली कंप्लेटली वोर सोल्ड है यहां पे निकेटिव डिसकाउंटेड है प्राइस देन है फैक्टर देन ह देखें मुझे लगता है कल अगर बजार में दो चीज़े है अगर इंफोसिस का रिजल्ट खराब आता है तो में भी प्रोबैबली यह होगा कि हजार का लेवल एक बार रिटेस्ट करें अगर नहीं आता तो एक जो डिसरपॉंटिंग जो पूरा माहौल बना हुआ है तो सुचे इंफोसिस में क्या होगा मुझे लगता है कि इंफोसिस में कॉंट्रा वाइंग हो रहा है आप विपरो दिखिए विपरो में विपरो जो आप इंड़ु पार्क जो टेंशन था वो टाइम पर विपरो 78 पे मिल रहता है और पॉस्पास था आज भी वहीं पे है तो तो मुझे लगता है कि वो एक बजार को एक कॉंट्रा जो मैं सोच रहा हूँ, मुझे लगता है उसमें को सब कॉंट्रा बाइंग आ रहे हैं, मैं भी इन्फोसिस का रिजल्ट बहुत ही पतेडिक आया, तो मैं भी उसमें एक बहुत बड़ा गैप डाउन देखेगा, एक नी